राजेश दो साल बाद दुबई से काम करके लौट रहा था। तभी स्टेशन पर आकर जब गाड़ी रुकती है तो वहाँ पर देखता है कि वहाँ पर कुछ लोग भीख मांग रहे हैं और उसकी माँ और उसका पिता उसके कंधे पर आकर हाथ रखते हैं और कहते हैं कि बाबूजी, हमें कुछ पैसे दे दीजिए, खाने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। राजेश जब मुँह घुमाकर देखता है तो उसके पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है, क्योंकि जो भीख मांग रहे थे वह उसके माँ बाप और उसकी पत्नी थी। उनको देख करके उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं और वह उनको कलेजे से लगा लेता है, लिपट जाता है और बार बार पूछता है कि तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ इन दो सालों में जब मैं दुबई था। दोस्तों, वह उनको गले से लगा लेता है और फिर उसके बाद जब यहाँ पर जो राज खुलता है, किस तरह से वह लोग भीख मांगने पर आमादा हुए थे, क्या उनके जीवन में घटा था, पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना उत्तर प्रदेश के आगरा की है, जहां पर एक माँ बाप रहा करते हैं। उनके दो बेटे हैं, बड़ा बेटा राकेश, छोटा बेटा राजेश। बड़े बेटे राकेश की शादी हो चुकी है, तो छोटा बेटा जो राजेश है वह अभी कुंवारा है। तो अब यहाँ पर क्या होता है, जो छोटा बेटा राजेश होता है वह अपनी बड़े भाई की पत्नी यानी कि अपनी भाभी के साथ अफेयर में चलने लगता है और जो उसकी भाभी होती है वह भी किसी न किसी मकसद से ही अपने देवर के साथ अफेयर में होती है। दोस्तों, धीरे धीरे समय गुजरता है, अब राजेश भी शादी के लायक हो जाता है, तो राजेश की भी शादी करवा दी जाती है। राजेश की पत्नी का नाम राधिका होती है, होता है। राधिका की माँ विधवा थी, यानी कि राधिका के घर में उसकी माँ और खुद राधिका थी। तो अब राधिका की शादी हो जाती है तो राधिका दुल्हन बनकर राजेश के घर आती है। यहाँ आकर राजेश के साथ रहती है। कुछ दिन तो सब कुछ सही चलता है, लेकिन धीरे धीरे राधिका को पता लग जाता है कि उसका पति राजेश अपनी भाभी के साथ अफेयर में है। लेकिन दोस्तों, राधिका उससे कुछ नहीं कहती है, सोचती है सुधर जाएगा, मैं आ गई हूँ। लेकिन धीरे धीरे अब और समय बिगड़ने लगता है। जो राधिका की जेठानी होती है, यानी कि राजेश की जो भाभी होती है, वह राजेश को उसकी पत्नी राधिका के पास भी नहीं आने देती है, उसके पास से भी आने से रोक लेती है। और राजेश कहता है, राजेश से कहती है कि मैं हूं ना तुम्हारे लिए, तुम चिंता मत करो, उसके साथ क्यों रहते हो, तुम्हारी मैं दूसरी शादी करवाऊंगी, क्योंकि देन दहेज कुछ भी नहीं लाई, इसकी माँ विधवा है और ये दोनों माँ बेटी अकेली थी। दोस्तों, इस तरह से राजेश को बहकाया जाता है। अब राधिका देखती है कि उसका पति राजेश तो उसके पास आता नहीं है, तो वह गुस्से में आकर के वह अपने मायके चली जाती है माँ के पास। इधर जो भाभी होती है, भाभी बहुत खुश होती है कि चलो एक कांटा निकल गया। अब जो भाभी होती है वह राजेश से कहती है कि तुम ऐसा करो, दुबई चले जाओ और वहाँ से अच्छा खासा पैसा कमाओ, तो उसके बाद जब तुम यहाँ पर आओगे तो तुम्हारी हम दूसरी शादी करवा देंगे, तुम चिंता मत करो। राजेश अपनी भाभी के बातों में आ जाता है और दुबई के लिए रवाना हो जाता है। दुबई कॉन्ट्रैक्ट पर जाते हैं दोस्तों, एक साल या दो साल के लिए। अगर दो साल के लिए जाते हैं तो वापस दो साल से पहले नहीं आ सकते हैं।
अब जो राजेश होता है दुबई के लिए निकल जाता है और पीछे से रह जाते हैं उसके भैया और भाभी और माँ और बाप। माँ बाप बुजुर्ग थे, अनपढ़ थे, पता नहीं था। दोस्तों, अब यहाँ पे साजिश को अंजाम दिया जाता है। जो राजेश की भाभी थी उसने उसको दुबई इसलिए भेजा जिससे कि रास्ता साफ हो सके और वह पीछे से प्रॉपर्टी को अपने नाम करवा सके। तो राजेश का बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ मिला हुआ था राकेश। तो राकेश और उसकी पत्नी दोनों ही माँ बाप को बहला फुसलाकर उनसे अंगूठा दस्तखत करवा लेते हैं किसी और चीज़ के ऊपर, मतलब किसी और काम की कह करके। राजेश के जो माता पिता थे वह सीधे साधे थे, अनपढ़ थे, अंगूठा दस्तखत कर देते हैं। तो दोस्तों, अगले क्षण सारी प्रॉपर्टी राकेश और उसकी पत्नी के नाम हो जाती है। जैसे प्रॉपर्टी उनके हाथों में आती है तो वह सारी प्रॉपर्टी को बेच करके और अपने घर को भी बेच देते हैं, जो गांव में घर होता है, सारे पैसे बना लेते हैं और अपने माँ बाप को वह धक्का मार देते हैं, दर दर की ठोकर खाने के लिए छोड़ देते हैं। और राकेश अपनी पत्नी को लेकर अपने ससुराल चला जाता है, यानी कि राकेश की जो पत्नी है वह अपने पति को लेकर ससुराल चली जाती है, अपने मायके चली जाती है। जो राजेश और राकेश के माँ बाप वह दर दर की ठोकर खाने लगते हैं तो वह अपना पेट भरने के लिए रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाते हैं, वहां पर भीख मांगकर अपना गुजर बसर करने लगते हैं। उधर राकेश और राकेश की पत्नी मौज मस्ती कर रहे थे, अपने ससुराल में रह रहे थे। अब दोस्तों धीरे धीरे कुछ समय गुजरता है तो जो राधिका होती है, रागे राजेश की पत्नी जो राजेश को छोड़कर चली गई थी, उसकी माँ का देहांत हो जाता है। तो वह अपने घर में अकेली रह जाती है। वह सोचती है कि घर तो अपना ही होगा, क्योंकि घर में तो अपने में ही रहना पड़ेगा, यहाँ से तो पूर्ति नहीं पड़ेगी। राधिका अपने ससुराल की तरफ आती है, आकर देखती है उसके घर पर तो ताला लगा हुआ है। अड़ोसी पड़ोसियों से पूछती है तो अड़ोसी पड़ोसी बताते हैं यह घर तो वह बेचकर चले गए हैं। और फिर वह पूछती है मेरे सास ससुर कहाँ हैं, तो वह बताते हैं पड़ोसी कि तुम्हारे सास ससुर रेलवे स्टेशन पर भीख मांगकर अपना गुजर बसर करते हैं और तुम्हारा जेठ और जेठानी सारी प्रॉपर्टी को अपने नाम करवाकर उसको बेच करके और तुम्हारी जेठानी अपने मायके ले गई है तुम्हारे जेठ को। दोस्तों, राधिका को बड़ा बुरा लगता है। वह सीधा रेलवे स्टेशन पर जाती है, अपने सास ससुर को ढूंढती है और उन्हीं के साथ रहने लगती है। वह भी रेल के डब्बों में टॉफ़ी, गज्जक ऐसी चीज़ें बेच करके अपने बूढ़े बड़े जो सास ससुर हैं उनका पेट भरने लगती है। सास ससुर भी भीख मांग लिया करते। इसी तरह से वो तीनों अपना पेट भर रहे होते हैं। दोस्तों, जो राजेश होता है वह दो साल गुजर जाते हैं उसको दुबई में। दो साल गुजरने के बाद ही उसको इंडिया का वीज़ा मिलता है, तो वह इंडिया की तरफ आता है। वह अपने घर पहुंचता है, सीधा घर जाकर देखता है तो ताला लगा हुआ था। अड़ोसी पड़ोसियों से पूछता है तो सारा मामला उसके समझ में आ जाता है। सारी कहानी पड़ोसी बता देते हैं कि तुम्हारे भैया भाभी भाभी सारी प्रॉपर्टी को धोखे से अपने नाम करवा कर बेच कर चले गए और तुम्हारी पत्नी और तुम्हारे माँ बाप स्टेशन पर भीख मांगकर अपना गुजारा करते हैं। राजेश ये सुनते ही उसके पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है। वह एकदम से स्टेशन की तरफ भागता है। वहाँ जाकर देख ही रहा था, लेकिन कहीं भी उसको माँ बाप और उसकी पत्नी नज़र नहीं आ रही थी। तभी पीछे से एक हाथ उसके कंधे पर आता है और वह कहती है पीछे से एक बूढ़ी औरत कि बाबूजी कुछ खाने के लिए पैसे दे दो, तीन चार दिनों से हमने कुछ भी नहीं खाया है। दोस्तों, वह पीछे की तरफ देखता है तो उसकी माँ उसी से भीख मांग रही थी। वह एकदम से रोने लगता है और अपनी माँ को कलेजे से लगा लेता है। दोस्तों, कलेजे से लगाने के बाद वह फूट फूट कर रोता है अपनी माँ के साथ और उसका पिता भी वहीं पर खड़ा हुआ था, उससे भी वह गले लगकर रोता है और कहता है, माँ बाबूजी आखिर ऐसा कैसे हुआ। कुछ देर के बाद उसकी पत्नी राधिका भी एक ट्रेन के डब्बे में से उतरती है। उसके हाथ में गज्जकें थी, मूंगफलियाँ थी और टॉफ़ियाँ थी। वह भी वहाँ पर आ जाती है और वह सारे लोग गले मिलकर जोर जोर से रोने लगते हैं। सारी बात को वहाँ पर बताया जाता है। लेकिन अगले ही क्षण राजेश कहता है कि मैं तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ूंगा, अब तुम्हें भीख मांगने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास कुछ पैसे हैं जो मैं दुबई से कमा कर लाया हूँ। उनसे राजेश किराए पर कमरा लेता है मंडी में, सब्जी मंडी के पास, और अपने माँ बाप को और अपनी पत्नी को वहाँ पर रखता है। उसके बाद उस मंडी में पल्लेदारी करता है, क्योंकि उससे पैसे तो ख़त्म हो गए थे किराए वगैरह में और आने में भी बहुत पैसे खर्च होते हैं। वह मंडी के अंदर पल्लेदारी करता है और अपने माँ बाप का भरण पोषण करने लगता है। उसकी अच्छी खासी कमाई होने लगती है जिससे वह परिवार चला सके। फिर उसकी पत्नी कहती है राधिका कि मेरी भी कोई सब्जी की दुकान खुलवा दो, मैं घर में खाली बैठी रहती हूँ। तो माँ बाप कहते हैं कि हाँ बेटा, बहू सही कह रही है, तुम इसकी दुकान खुलवा दो। तो पत्नी की भी दुकान खुलवा देता है और उसके बाद उनकी कमाई दुगनी बढ़ जाती है। धीरे धीरे उनकी कमाई इतनी हो जाती है कि जो राजेश होता है वह अपना घर खरीद लेता है और अब वह एक आड़ैती बन जाता है। पैसों का कोई और छोर नहीं था, जितनी उनकी पुश्तैनी ज़मीन थी उससे भी चार गुना ज़्यादा ज़मीन वह वहाँ पर खरीद लेता है मेहनत करने के बाद। अब दोस्तों, उधर जो उसके भाई और भाभी थे उनका पैसा ख़त्म हो जाता है, जो प्रॉपर्टी बेचकर धोखेबाजी करके गए थे। जैसे उनका पैसा ख़त्म होता है तो ससुराल वाले उनको धक्का देकर घर से निकाल देते हैं। अब उनके पास एक भी पैसा नहीं था, वह मारे मारे इधर उधर भटक रहे थे। उनको पता चलता है कि उनके माँ बाप और उनका छोटा भाई राजेश, उसकी पत्नी राधिका, यह मंडी में हैं और ये बहुत बड़े आदमी बन चुके हैं। तो वह वहाँ पर आ जाते हैं और गिड़गिड़ाने लगते हैं, राजेश से माफ़ी मांगने लगते हैं, लेकिन राजेश उनको माफ़ नहीं करता है। वह माँ और बाबूजी के सामने भीख मांगने लगते हैं दया की। तो माँ और बाप तो हमेशा दया के सागर होते हैं। वह अपने छोटे बेटे राजेश से कहते हैं कि तुम इन्हें, इन्हें माफ़ कर दो, जो हुआ सो हुआ, उनका भी कोई काम धंधा खुलवा दे। तो राजेश अपने बड़े भाई और भाभी के लिए एक छोटी सी दुकान खुलवाता है सब्जी की। वह भी कमाते हैं, उनको भी ठोकर लग चुकी थी। धीरे धीरे वह भी इतना कमा लेते हैं कि इनका भी पूरा मकान हो जाता है अपना और खूब प्रॉपर्टी हो जाती है। अब ये दोनों परिवार सब्जी मंडी में नया नया घर, अपना अपना अलग घर बनाकर रहते हैं और शादी ब्याह में, फंक्शन में एक साथ मिलकर हंसी खुशी रहते हैं। तो जीवन के अंदर ये उतार चढ़ाव आते हैं दोस्तों।
अपने जीवन में न जाने क्या हो जाए, कहाँ से कोई कहाँ निकल जाए, कैसी परिस्थिति आ जाए, कौन कितना दुखदाई बन जाए परिवार के अंदर, इन चीज़ों का पता नहीं होता है। इसलिए अपने जीवन के अंदर कभी भी ना तो घमंड करें, ना ही किसी को धोखा दें, क्योंकि ऊपर वाला देख रहा है, उसकी नज़र में सब कुछ है। हम किसी को धोखा देंगे, परिवार के लोगों को या किसी को भी, तो ऊपर वाला इस तरह से सेटिंग कर देगा कि हमारा आने वाला कल बुरी तरह से तबाह हो जाएगा। तो जीवन में घर परिवार के अंदर सबको एक मान कर चलें, अपने मान कर चलें। वो एक फिल्म में कहते हैं, अपने तो अपने होते हैं, कभी भी बैर ना रखें। एकता में बहुत बड़ा बल होता है। दोस्तों, एक लड़की लकड़ी को कोई भी तोड़ सकता है, लेकिन लकड़ियों का गट्ठा अगर किसी को दे दिया जाए, कई लकड़ियों को एक साथ करके, तो उनको तोड़ना मुश्किल हो जाता है। इसलिए परिवारों को मिलकर एक, एक साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं इस घटना के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और कैसा आपको ये प्रोग्राम लगा, अगली कहानी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें। जय हिंद, जय भारत।